ओम शांति। आज का हमारा विषय है अपराध मुक्त विश्व। संसार में जहाँ कहीं भी अपराध की घटनाएं घटती हैं, उनके पीछे कोई न कोई विकार, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ईर्ष्या, द्वेष, बदले की भावना आदि होते हैं। अपराध का इतिहास नया नहीं है। राजतंत्र के समय में भी डाकुओं के गिरोह होते थे। कभी-कभी वो शहर में घुस कर के लोगों को लूटते थे, नहीं तो जंगलों में व्यापारियों के काफिलों को लूट लिया करते थे। उनको काबू करने वालों को राजा लोग बड़े-बड़े इनाम, तोहफे और जागीर भी दे दिया करते थे। अपराध का इतिहास पुराना बेशक है, लेकिन अनादि नहीं है। इसका अर्थ ये है कि अपराध आदिकाल से सृष्टि में नहीं थे। भारत का प्राचीन इतिहास, मुसलमानों का प्राचीन इतिहास और क्रिश्चियंस का प्राचीन इतिहास इस बात की पुष्टि करते हैं कि आदिकाल में ये सृष्टि अल्लाह का बगीचा थी और उस बगीचे में सौ प्रतिशत सुख, शांति और पवित्रता थी। उस बगीचे में आदम और हव्वा सुखपूर्वक जीवन व्यतीत करते थे। विशेष करके बाइबल इस बात की पुष्टि करती है। बाइबल में आगे लिखा है कि भगवान ने आदम और हव्वा को एक प्रोहिबिटेड फ्रूट खाने से मना किया था, लेकिन एक दिन शैतान ने आकर के हव्वा को उकसाया और उसके उकसाने पर हव्वा ने वो प्रोहिबिटेड फ्रूट खा लिया, जिसके कारण अल्लाह का बगीचा उनके हाथ से निकल गया। वो तपती रेत पे आ गिरे और उसके बाद पुरुष को धन कमाने का कष्ट उठाना पड़ा और नारी को संतान उत्पत्ति का कष्ट उठाना पड़ा और उसे पुरुष की दासी बनकर के रहना पड़ा।
बाइबल की इस कहानी के अनुसार जो पहला अपराधी है वो शैतान वास्तव में और कोई नहीं, देह अभिमान ही है। देह अभिमान के वश हव्वा का और आदम का पतन हुआ और उसके बाद संपूर्ण मानव जाति इस पतन के मार्ग पर अग्रसर होती रही। किसी भी वृत्ति का जन्म मानव मन में होता है। मानव में, मानव मन में केवल बुरी वृत्तियां ही उत्पन्न नहीं होती हैं, अच्छाइयाँ भी उत्पन्न होती हैं। ध्यान, धारणा, भजन, कीर्तन, तप, मनन, ये सब चीज़ें मन के द्वारा ही की जाती हैं। लेकिन मन में ही काम क्रोध की वृत्तियां भी उत्पन्न होती हैं और ये अनुभव जन्य तथ्य है कि जब कोई भी एक विकार मन में प्रवेश कर जाता है तो उसके पीछे विकारों का काफिला अपने आप आ जाता है। इस संबंध में एक बहुत ही रोचक कहानी इस प्रकार है कि एक बार एक सन्यासी जंगल में से गुजर रहा था। उसे डाकुओं का एक गिरोह मिला। डाकुओं ने उसे लूटने की कोशिश की, लेकिन उसके पास लूटने लायक कुछ था ही नहीं। इससे डाकुओं को बहुत क्रोध आया। उन्होंने उसको बंदी बना लिया और अपने डेरे पर ले गए। वहां जाकर डाकुओं ने शराब पी, शराब के नशे में नाचने झूमने लगे और उन्होंने सन्यासी को भी कहा कि तुम हमारे साथ शराब पियो। सन्यासी ने कहा, ये तो मेरे धर्म के विरुद्ध है, भला मैं ऐसा कैसे कर सकता हूँ। लेकिन बेरहम डाकू उसके पीछे पड़ गए और उसको कहा कि हमारी चार शर्तों में से एक शर्त आपको अवश्य माननी पड़ेगी, नहीं तो हम आपकी हत्या कर देंगे। वो चार शर्तें थी, या तो हमारे साथ शराब पियो, या सामने बैठी गाय को लात मारो, या हमारे साथ मांस भक्षण करो, या फिर इस पतित नारी के साथ पतित बनो। सन्यासी मन में सोचने लगा, डर गया, भगवान को भूल गया और विचार आने लगे कि गाय को लात मारना तो महापाप है, मांस भक्षण करने से भी मैं धर्म से गिर जाऊंगा और मुझे पतित भी नहीं बनना है, पर मैं क्या करूं? ऐसा करता हूं, अपनी जान बचाने के लिए दो घूंट शराब पी लेता हूं। तो सन्यासी ने प्रकट रूप में डाकुओं को कहा कि ठीक है, मुझे थोड़ी शराब पिला दो। और जैसे ही शराब उसके गले के नीचे उतरी, वो सद्बुद्धि खो बैठा नशा चढ़ गया और अधिक शराब की मांग करने लगा, डाकुओं के साथ नाचने भी लगा और उसके बाद उसने बाकी के तीन पाप भी कर डाले। एक पाप से शुरुआत हुई थी, लेकिन वो तीनों पापों में मशगूल हो गया। इसलिए ये विकार, ये अपराध को जन्म देने वाली बुराइयां आती हैं तो अकेली नहीं आती हैं, लेकिन इकट्ठी आती हैं। कहानी का सार यही है कि बुराई चाहे थोड़ी सी हो, लेकिन वो हथौड़ी का काम करती है। थोड़ा भी कोई विकार अंदर आ गया तो वो पूरे जीवन पर कब्जा कर लेता है। जैसे कोई आक्रमणकारी अकेला किसी महल में या किसी शहर में घुस जाए तो बाकी आक्रमणकारियों को भी रास्ता मिल जाता है। ये विकार भी उसी तरह से हैं, एक के आने के बाद बाकी भी अंदर प्रवेश कर जाते हैं। इस कहानी से हमें एक सीख मिलती है। इसमें सन्यासी के सामने एक चॉइस का मौका आया कि या तो मरो और या तो जीवन को पतित करो। अब जिस वक्त व्यक्ति जीवन को पतित करने का संकल्प कर लेता है तो वो एक प्रकार से मर ही जाता है। अगर वो जिंदा भी रहे तो केवल सांसों का भार ही ढोता है। इसलिए कुछ भी हो जाए, व्यक्ति को ये दृढ़ता बनाए रखनी चाहिए कि बेशक मेरे प्राण चले जाएं, लेकिन मैं किसी भी बुराई को टच नहीं करूंगा। हमारे जीवन में भी ऐसी परिस्थितियां और परीक्षाएं आ सकती हैं, तो उस समय हमें ये सोचना चाहिए कि अगर हम दृढ़ बन करके बुराई के सामने खड़े हो गए तो बुराई कमजोर पड़ जाएगी, और अगर हम कमजोर पड़ गए तो बुराई दृढ़ बनकर हमारे सामने खड़ी हो जाएगी। इसलिए भगवान की श्रीमत को और अपनी पवित्रता को बनाए रखने के लिए हर संभव प्रयास करना है, ताकि बाद में पश्चाताप न करना पड़े। संसार को जीतने का प्रयास सिकंदर ने भी किया, नेपोलियन ने भी किया, लेकिन कोई भी बाहुबल से, सैन्य बल से, धन बल से दुनिया को जीत नहीं सकता है। इसलिए कहावत है तपोराज, अर्थात तपस्या से राजाई मिलती है। तो ये तपस्या क्या है? ये बुराइयों को, आतंक को, अपराध वृत्तियों को जीतने की तपस्या ही सबसे बड़ी तपस्या है।
और जैसे कोई पुरुषार्थ करता है तो तुरंत फल भी पाता है। जीत के बदले कोई ना कोई इनाम अवश्य मिलता है। कोई इलेक्शन जीतता है तो उसे राजनीति में ओहदा मिलता है। कोई परीक्षा पास करता है तो अगली क्लास में चला जाता है। कोई स्पर्धा जीतता है तो उसे प्रमाण पत्र मिल जाता है। कोई युद्ध जीतता है तो उसको भी कोई ना कोई जागीर मिल जाती है। इसी प्रकार से जो अपराध पैदा करने वाले विकारों को जीतता है वो भी डबल सिरताज राजाई का हकदार बनता है। ये डबल सिरताज राजाई सतयुग की राजाई है, जहां नर और नारी दोनों ही तेज और ओज से संपन्न होते हैं, लंबी आयु होती है, घर मंदिर होता है, काया कंचन होती है, व्यवहार चंदन जैसा होता है और अटल अखंड राज्य भाग्य मिलता है, जिसमें सौ प्रतिशत सुख शांति और अभय होता है। सर्व वरदान, प्रकृति दासी और मृत्यु का कोई भय नहीं होता है। अपराध वृत्तियों को जीतने के लिए मनुष्य पिछले दो युगों से प्रयास कर रहा है, लेकिन सफलता नहीं मिल रही है। इसलिए भगवान के मंदिर में जाकर के प्रार्थना करता है कि हे प्रभु, मेरे विषय विकार मिटाओ, मेरे मन को शुद्धि दो, मेरे मन को भटकने से बचाओ। मानव की इस पुकार को सुन करके सन 1936 में स्वयं निराकार परम पिता परमात्मा पिता श्री ब्रह्मा के तन में अवतरित हुए और उन्होंने अवतरित होते ही मानव को वरदान दिया, पवित्र भव, योगी भव। भगवान कहते हैं, बच्चे, पवित्रता आपका जन्म सिद्ध अधिकार है, पवित्रता आपका मूल गुण है, मूल संस्कार है और मूल संस्कार को धारण करने में कोई मेहनत नहीं लगती है। इसलिए पवित्रता में इतना बल है कि इसके आगे कोई भी अपराध, कोई भी आतंक, कोई भी बुराई ठहर नहीं सकती है।
पवित्रता में दुआओं का बल समाया हुआ है। पवित्रता व्यक्ति को निर्भय, निर्वैर बना देती है। पवित्रता सबसे बड़ी औषधि है, सबसे बड़ी दौलत है, पूंजी है और मानव का सबसे बड़ा श्रृंगार है। तो इस पवित्रता के बल से अपने पूज्य पद को फिर से प्राप्त करो, ये भगवान की श्रीमत है। अपराध सृष्टि के आदि काल में नहीं थे और अंत में भी नहीं रहेंगे। जो आदि में नहीं था वो अंत में समाप्त होना ही है। सृष्टि चक्र का वर्तमान समय अंतिम समय है। अंत के नजारे हम सबकी आंखों के सामने प्रकट हो रहे हैं। इस अंतिम समय में परमात्मा पिता ऐसी एक फौज तैयार कर रहे हैं जिसके मन, वचन, कर्म में और स्वप्न में भी अपराध भावनाएं नहीं हैं। अर्थात जो मन, वचन, कर्म और स्वप्न तक भी अपराध मुक्त है। जैसे जब तक किसी व्यक्ति के शरीर में मलेरिया का एक भी कीटाणु हो तो मलेरिया उन्मूलन व्यवस्था को पूरी तरह से सफल नहीं माना जा सकता। इसी प्रकार से जब तक किसी व्यक्ति के भीतर सूक्ष्म रूप में भी अपराध भावना है तब तक संसार को अपराध मुक्त नहीं बनाया जा सकता। इसलिए हम सबको एकांत में बैठ कर के अपने भीतर झांकना है कि दिल की किसी दरार में, संस्कार की किसी शह में, आदत की किसी आड़ में या अंतर्मन की किसी ओट में कोई अपराध वृत्ति तो नहीं है। और चेकिंग करने के बाद अगर लगता है कि कोई सूक्ष्म अपराध वृत्ति है तो उसको खत्म करने की जिम्मेवारी भी हमारी है। दृढ़तापूर्वक उसको खत्म करें और भगवान की अपराध मुक्त विश्व बनाने की योजना में सहभागी बने। ओम शांति।